Hello everyone, today we shall be doing chapter number 3 of class 6 history textbook. ठीक है, चैप्टर का नाम है From Gathering to Growing Food, मतलब इकट्ठा करने से फूड उगाने तक का समय। ठीक है, अब ये जो बात है, ये स्टोरी है, ये नीनू's लंच की है। तो नीनू अपना फेवरेट फूड खा रही थी, उबले हुए चावल, squash, pumpkin, beans and meat. ठीक है, और उसकी जो दादी माँ थी, उसकी जो ग्रैंड मदर थी, वो ये सब अपने गार्डन प्लॉट में ही उगाती थी अपने घर के पीछे। अब खाते वक्त उसे याद आया कि ये खाना कितना डिफरेंट है उस खाने से जो उसने तब खाया था जब वो मध्य प्रदेश अपने स्कूल टूर पे, ट्रिप पे गई थी। ठीक है, तो इसका मतलब ये हुआ, ये पैराग्राफ ये बताना चाह रहा है कैसे अलग-अलग जगहों का खाना, खाना पीना अलग-अलग होता है। ठीक है, now comes variety of foods. Today most of our food such as fruits, vegetables, grain, milk and meat come from plant that are grown and animals that are reared. देखिए, इसका मतलब ये हुआ कि हम जो भी खाते हैं ना, जो भी चाहे कोई फ्रूट हो गया, वेजिटेबल हो गया, वो या तो प्लांट से आता है या वो आता है आपके एनिमल से। ठीक है, जैसे आपका दूध हो गया और क्या कहते हैं, दही कैसे बनती है, दही भी दूध से ही बनती है। ठीक है, और हर तरह के जो आपके फल फ्रूट वगैरह होते हैं या फिर आपके जो एनिमल्स भी होते हैं, वो अलग-अलग इन्वायरमेंट में अपनी रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से मिलते हैं। जैसे कि अगर आप जानते हो कि राइस को अगर उगाना हो तो ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है और राइस गर्मियों में उगाई जाती है, जबकि वीट जो है उसके लिए इतने पानी की ज़रूरत नहीं होती और वो सर्दियों में उगाई जाती है। ठीक है, तो अलग-अलग इन्वायरमेंट में ही अलग-अलग तरीके के पशु पक्षी रहते हैं और अलग-अलग तरीके का खाना या ग्रेन जो हैं वो उगाई जाती हैं। ठीक है, जैसे अगर हम एनिमल्स में लें तो हमारी जो शीप और गोट होती है वो ठंडे इन्वायरमेंट में सर्वाइव कर लेती हैं, लेकिन जो हमारी कैटल होती है वो इतनी ज़्यादा ठंडे मौसम को नहीं ले पाती, इसलिए वहाँ पे ज़्यादा ठंडे मौसम में काओ, बफेलो, बफेलोज, कैटल जो होती हैं हमारी वो थोड़ी कम मिलती हैं। अब अगला पैराग्राफ बता रहा है हमें the beginning of farming and herding. ठीक है, तो हमने पिछले चैप्टर में भी पढ़ा था कि अराउंड 12,000 ईयर पहले फार्मिंग और हर्डिंग शुरू हुई थी। हर्डिंग का मतलब होता है बहुत सारे आप कैटल या फिर बहुत सारे आप काउ या शीप एक साथ, अ, रखते हो, ठीक है, उसे कहते हैं हम हर्डिंग। और फार्मिंग को हमें पता ही है कि, अ, ग्रेन्स उगाना या फिर खेती करने को हम इंग्लिश में फार्मिंग कहते हैं। ठीक है, तो 12,000 साल पहले की ये बात है जब ये सब शुरू हुआ था, जब लोगों ने, अ, जानवरों को पालना शुरू करा था या तब जब लोगों ने फार्मिंग शुरू करी थी। क्योंकि तब क्या हुआ था कि क्लाइमेट, हमने पढ़ा था पिछले चैप्टर में कि 12,000 साल पहले जो इन्वायरमेंट कंडीशन थी वो थोड़ी गर्म होने लगी थी। ठीक है, इत-, पृथ्वी थोड़ी गर्म होने लगी थी।
और जब ऐसा हुआ तो जो लोग थे उन्होंने भी थोड़ा ऑब्ज़र्व करा जहाँ पे खाने वाला सामान मिलता है, और जैसे कि अगर सीड जो है, उन्होंने देखा कि जब सीड ज़मीन पे गिर जाते हैं तो दे कन्वर्ट इनटू, थोड़े टाइम बाद वो ट्रीज़ बन जाते हैं, ठीक है, वो स्प्राउट होने लगते हैं। और वो धीरे धीरे उन चीज़ों का ध्यान रखने लगे, जो एनिमल्स उन्हें खाते थे उन्हें भगाते थे वो लोग, ठीक है। तो ऐसे ऐसे करके हमारे एग्रीकल्चर की शुरुआत हुई, ऐसे ऐसे करके वो लोग फार्मर्स बन गए। जब उन्होंने देखा कि वो जो सीड जो है वो स्प्राउट हुआ है, उसके बाद वो आपको खाना प्रोवाइड कर रहा है, तो उन्होंने उसको सेव करना शुरू कर लिया। Okay, women, men and children could also attract and tame animals by leaving food for them near their shelter. अब ये, ये पैराग्राफ, ये पिछले वाला पैराग्राफ ये बता रहा था कि लोग फार्मर्स कैसे बने, ये पैराग्राफ ये बता रहा है कि लोग हर्डर, हर्डर्स कैसे बने, ठीक है। वो ऐसे बने कि जो, अ, लोग होते थे वो क्या करते थे कि जानवरों को अट्रैक्ट करने के लिए कि वो आपके पास आएँ, वो उन्हें उनके शेल्टर जहाँ वो रहते थे वहाँ थोड़ा खाने का सामान छोड़ने लगे। तो आपने देखा होगा अगर आप किसी डॉग को रोटी खिलाते हो तो फिर वो रोज़ ही आने लगता है, तो ठीक है, इस तरीके से जब उन्हें भूख लगती थी तो आते थे। तो धीरे-धीरे लोगों ने जानवरों को टेम करना शुरू कर दिया था। और जो पहला जानवर था to be tamed was wild ancestor of dog. Tame का मतलब होता है किसी भी जंगली चीज़ को थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा काबू में करना, ठीक है। तो पहला जो एनिमल टेम हुआ था वो था wild ancestor of dog. Ancestors को हिंदी में कहते हैं पूर्वज, जिसे हम कहते हैं जो हमारे दादा दादी परदादी थे। तो जो पहला जानवर था जो टेम हुआ था वो डॉग का ही वाइल्ड एंसेस्टर, एंसेस्टर था, ठीक है। Later people encourage animals that were relatively gentle and come near the camps where they lived. अब धीरे धीरे लोगों को रियलाइज़ हुआ होगा कि आप हर एनिमल को टेम नहीं कर सकते हो। जैसे शेर, अगर शेर जो है वो चावल खाने नहीं आएगा, शेर चा-, रोटी खाने नहीं आएगा, शेर इंसान को खाने ही आएगा, ठीक है। तो धीरे धीरे उन्होंने ऑब्जर्व करा कि ये जो जानवर ज़्यादा जेंटल हैं, थोड़े काम हैं, इनको हम जो है इनको पालते हैं, ठीक है। तो these animals such as sheep, goat, cattle and also the pig lived in herds and most of them ate grass. अब नॉर्मल सी बात है, जो मतलब जो हर्बीवोरस खाना खाते हैं वो थोड़े से ज़्यादा काम होते हैं उन एनिमल से जो आपका नॉन वेजिटेरियन जैसे मीट वगैरह या दूसरे जानवरों को खाते हैं, ठीक है। और and often people protect these animal from attack by other wild animal, this is how they became herders, ठीक है। वो उन जानवरों को दूसरे वाइल्ड एनिमल से, जैसे डियर को आपने उनसे बचाया, किससे, शेर से बचाया या फिर जिकाल से बचाया, ठीक है। तो ऐसे धीरे धीरे करके ये जो, अ, लोग बचाते रहे ऐसे जानवरों को, और धीरे धीरे वो जानवर उनके साथ रहने लगे और ऐसे लोग हर्डर्स बन गए, ठीक है। Domestication, domestication is the name given to the process in which people grow plant and look after animals, ठीक है। Very often plants and animals that are tended by people become different from wild plants and animals. So the animals and, uh, जो एनिमल्स होते हैं when they are domesticated they become different from wild plants and animals. कैसे?
Because this is because people select plants and animals for domestication जो ऑलरेडी जेंटल होते हैं, ठीक है। तो वो जब इसे सिलेक्ट करते हैं आ, किसी भी जानवर या एनिमल को, वो देखते हैं कि ये बहुत, देखिए डिज़ीज़ सबको होती हैं, चाहे कोई जानवर कितना भी रेजिस्टिव हो आ, किसी डिज़ीज़ को लेके, ठीक है। लेकिन जिन लोग जो जो एनिमल्स कम, जिन्हें कम डिज़ीज़ लगती हैं, ठीक है, और जिनका यील्ड भी ज़्यादा होता है। सपोज़ करो कि मैं इनपुट लगा रही हूँ किसी ग्रेन में और उसका यील्ड जो है, जो मुझे मिलेगा बाद में, वो और ग्रेन्स के मुकाबले और चीज़ों के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। और वो जैसे ग्रेन पक जाती है तो वो गिर के एकदम टूटे ना, ठीक है, वो उस वेट को, वो प्लांट उस वेट को संभाल ले, उसके स्टॉक्स जो हैं जिस वो जिस पे वो खड़ा है वो थोड़ा स्ट्रॉन्ग हो, ठीक है। तो ऐसे जो आपके प्लांट्स हो गए, ऐसे चीज़ों को लोग ज़्यादा प्रेफर करने लगे और ऐसे एग्रीकल्चर की शुरुआत हुई, ठीक है। अब एनिमल्स में क्या हुआ कि जो बहुत ज़्यादा जेंटल थे उन्हें ब्रीड करा गया, और जो डोमेस्टिक एनिमल्स और प्लांट्स थे they became different from the wild animals and plant. धीरे धीरे जैसे अगर आप देखें तो ये जो एनिमल्स होते हैं जो वाइल्ड होते हैं, इनके टीथ बहुत शार्प होते हैं, बहुत ज़्यादा शार्प होते हैं, और ये डोमेस्टिकेटेड एनिमल से बहुत ज़्यादा डेंजरस और बड़े भी लगते हैं, ठीक है। Now last paragraph says domestication was a gradual process that took place in many parts of the world. It became it began about two twelve thousand years ago. Virtually all plants and animals produced that we use as food today is a result of domestication. तो देखिए आज जो भी हम ये खाना खा रहे हैं या फिर ये जो भी एनिमल्स हम डोमेस्टिकेट कर रहे हैं, एक तरीके से जो तब डोमेस्टिकेशन शुरू हुआ था उसी का रिजल्ट है, ठीक है। ये लास्ट लाइन एक चीज़ कहती है, the earliest domesticated animal include sheep and goat. तो आप ये याद रखिएगा कि सबसे पहला जो टेम्ड वो था, टेम्ड एनिमल था, वो था वाइल्ड एंसेस्टर ऑफ डॉग, और जो सबसे पहला डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स थे वो थे sheep and goat. A new way to life. If you plant a seed you will notice it take some time to grow. अब देखिए ऐसा नहीं होता कि आपने एक सीड प्लांट करा और वो अगले ही दिन पेड़ बन गया। कुछ पेड़ों को कुछ महीने लगते हैं, कुछ सीड को कुछ महीने लगते हैं, कुछ सीड को कुछ साल लगते हैं प्लांट बनने में, ठीक है। तो ये अलग-अलग प्लांट की अपनी अपनी सीड की अपनी अपनी स्पेशलिटी होती है कि वो कितना टाइम देता है प्लांट बनने में। When people began growing plant, it meant that they had to stay in the same place for a long time. देखिए अब ये कंसेप्ट ये आता है कि लोगों ने जब वो हंटर गैदरर्स थे, जब वो ट्रैवल ही करते रहते थे, तो फिर वो एक जगह रहना कैसे स्टार्ट हुए, ठीक है। जब उन्होंने खेती करनी शुरू करी तो उन्हें रियलाइज़ हुआ कि उन्हें एक ही जगह पे काफ़ी टाइम तक रहना पड़ेगा, ठीक है, उन्हें एक ही टाइम पे ज़्यादा टाइम तक रहना पड़ेगा।
तो इसी वजह से जो है लोगों ने एक जगह पे सेटल होना शुरू कर दिया, ठीक है। वो they started watering the plants, जिससे उन्हें टेक्निक्स पता चल गई कि एग्रीकल्चर कैसे होता है, कि ये जो है फूड ग्रेन जल्दी जल्दी कैसे बढ़ेंगी, ठीक है। और फिर नॉर्मल सी बात है, जब वो वहाँ एक जगह सेटल हो गए तो उन्होंने अपने एनिमल्स भी अपने साथ रखने शुरू कर दिए। As as grain had to be stored for food and seed, people had to think way of storing it. तो देखिए अब क्या होता है कि आप जो है जैसे आपने हार्वेस्टिंग कर ली, आपने वो जो सीड्स हैं वो प्लांट बन गए या फिर उसके बाद वो ग्रेन्स बन गए, आपने वो सब जो है वो कर लिया। अब ऐसा तो नहीं ना कि अगर ज़्यादा आउटपुट मिला है तो आपको कुछ सेव भी करना पड़ेगा। तो लोगों को ये भी देखना पड़ा कि हम इसे स्टोर कहाँ करें। अब इतना सारा सामान आप हर जगह लेके तो घूमोगे नहीं, ठीक है। तो इसकी वजह से उन्हें स्टोर करने के लिए उन्होंने नए नए तरीके ढूंढे कि हम ऐसा करते हैं कि ज़मीन में खोद के वहाँ पे रखते हैं, पॉट्स बनाते हैं, ठीक है। तो इनोवेटिव इनोवेटिव आइडिया वो लोग अपना सोचने लगे। स्टोरिंग एनिमल्स, अभी तो ये फूड ग्रेन स्टोर करने की बात थी, अब ये है स्टोरिंग एनिमल्स। अब हमको पता है एनिमल्स मल्टीप्लाई नेचुरली, ठीक है। मल्टीप्लाई नेचुरली मतलब एनिमल्स खुद बढ़ते जाते हैं, ब्रीड करके वो बढ़ते जाते हैं। Beside if they are looked after carefully they provide milk which is an important source of food and meat whenever required. In another word animals are reared, animals that are reared can be used as a store of food. देखिए एनिमल्स जो, मतलब एनिमल्स को हम रियर करते हैं and they are actually a store of food, क्योंकि वो हमें देखिए जो कैटल होते हैं, का गोट और शीप होते हैं, ये सब they provide us with milk, और जब ज़रूरत पड़ती है तो they can be used for meat as well, तो वो स्टोर ऑफ फूड ही हुए ना, ठीक है। Finding out about the first farmers and herders, ठीक है। तो अब ये कह रहा है कि हम जो सबसे पहले फार्मर्स थे और सबसे पहले ये चरैये जो थे, हर्डर्स थे, इनके बारे में हम कुछ बात करते हैं, ठीक है। यूबे तो हमारा, हमने जो चैप्टर नंबर टू में हमारा एक आपका याद होगा आपको एक मैप था, वो खोल लीजिए, ठीक है। उसमें जो ब्लू स्क्वायर्स हैं वो आप देखिएगा। Each marks a site from where archaeologist have found evidence of early farmers and herders. अब जो आर्कोलॉजिस्ट हैं, आर्कोलॉजिस्ट कौन होते हैं? जो पुराने टाइम के बारे में और चीज़ों के बारे में पढ़ते हैं। तो उन लोगों ने उन जगहों पे एविडेंस मिले हैं कि यहाँ पर आपके फार्मर्स और हंटर्स हर्डर्स रहते थे, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि वो एक जगह रहते थे, they were found all over the subcontinent, but ऐसा था जहाँ पे रिवर का फ्लो वगैरह हो वहाँ थोड़ी जगहों पे वो ज़्यादा पाए जाते थे, ठीक है। और जो सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट थे ना, सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट मतलब सबसे ज़्यादा जो ऑब्जर्वेबल थे वो थे आपके कश्मीर में, जो आज के टाइम पे कश्मीर है, नॉर्थ वेस्ट इंडिया में। नॉर्थ वेस्ट इंडिया उस वक्त होता था पाकिस्तान और अफगानिस्तान का जो एरिया होता था, ठीक है। To find out whether the sites were settlements of farmers और herders, scientist study evidence of plants and animals bones. One of the most exciting finds include remains of burnt grain. तो इन जगहों से ना साइंटिस्ट ने जो है साइंटिफिक स्टडी भी करी है कि यहाँ पे सही में थे या नहीं, तो उन्हें बर्न्ट ग्रेन्स मिली हैं, जले हुए जो आपके ग्रेन्स होते हैं, ठीक है।
Scientist can identify these grains and so we know that a number of crop were growing, grown in different part of the subcontinent. They can also identify the bones of different animal. मतलब वो ये लोग भी पता लगा लेते हैं कि ये किस एनिमल की ये बोन है, ठीक है। और उन्हें ये भी पता लगा है कि अलग अलग इंडिया के सब कॉन्टिनेंट अलग अलग पार्ट में जो है अलग अलग तरह की ग्रेन्स पाई जाती थी, ठीक है। और इंडिया सब कॉन्टिनेंट इंडियन सब कॉन्टिनेंट में सिर्फ इंडिया नहीं है कंट्री, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, ठीक है, नेपाल और भूटान है। ओके, नाउ हम इस टेबल पे आते हैं ग्रेन एंड बोन्स साइट। अब ये इंपॉर्टेंट होगा और इस चीज़ से ज़्यादा देखिए ये जो है ना, इस चीज़ से ज़्यादा ये और ये किस जगह है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। तो मेहरगढ़ कहाँ है? पाकिस्तान में, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा बशर्ते कि वहाँ पे ग्रेन और बोन्स कौन सी मिली है, तो हम याद रखेंगे, ठीक है। तो grain, wheat, barley, sheep, goat and cattle. Site क्या है, ये कहाँ मिले हैं? मेहरगढ़। और मेहरगढ़ कहाँ है? जो आज प्रेजेंट डे पाकिस्तान है। Rice, fragmentary bone, animals bones. Fragmentary animals bone मतलब टुकड़ों में हड्डियाँ। साइट कौन सी है? कोल्दिहवा, ये प्रेजेंट डे यूपी में है, उत्तर प्रदेश में, ठीक है। Rice and cattle, hoof marks on clay surface. Hoof mark क्या होते हैं? किसी भी एनिमल्स के पैर के जो निशान होते हैं उसे हम हूफ मार्क्स कहते हैं। और ये कहाँ मिले हैं? Mahagra in present day Uttar Pradesh. Wheat and lentil ये मिले हैं, साइट क्या है? Gufkral in present day Kashmir. Wheat and lentil, dog, cattle, sheep, goat, buffalo, site क्या है? Burzahom in present day Kashmir. Wheat, green gram, barley, buffalo, ox, site क्या है? Chirand in present day Bihar. Millet, cattle, sheep, goat and pig, site क्या है? Halur in present day Andhra Pradesh. Black gram, millet, cattle, sheep and pig, site क्या है? Peyampalli in present day Andhra Pradesh. These are just some of the site where grain and bones have been found, ठीक है। ये सिर्फ कुछ साइट्स हैं, और भी हज़ारों साइट्स हैं जहाँ पे मिले हैं, बट ये जो है आपको कुछ ही साइट्स जो हैं वो बताई गई हैं, ठीक है। Towards a settled life, towards a settled life मतलब लोगों ने और सेटल कैसे करी, एक जगह पे कैसे बसे। Archaeologists have found traces of huts or houses at some sites. For instance, in Burzahom, Burzahom का है in present day Pakistan, Pakistan, people built pit houses. Pit houses का मतलब क्या होता है कि जो ग्राउंड में डिग करके जो घर बनाए जाते हैं ना, उसे हम कहते हैं पिट हाउसेस। और वो नीचे को कैसे जाते थे ग्राउंड में? स्टेयर्स के थ्रू, स्टेयर्स भी बनाई हुई थी। आर्कोलॉजिस्ट का ये मानना है कि ये ठंड से बचने को बच बनाई होंगी, ठीक है। और आर्कोलॉजिस्ट को ये भी मिला है कि स्टोव जो जैसे आपको होता है ना चूल्हा जिसे कहते हैं नेचुरली जो हम चूल्हा बना लेते हैं मिट्टी का या फिर गोबर का, ऐसे वो घर के बाहर भी मिले हैं और घर के अंदर भी मिले हैं। तो हो सकता है कि वो डिफरेंट वेदर में यूज़ होते हों, जैसे विंटर्स के टाइम पे घर में अंदर खाना बना लिया और जैसे गर्मियों के टाइम में बहुत गर्मी होती है तो बाहर खुले में खाना बना लिया, ठीक है। Stone tools have been found from many sites as well. तो जो जो स्टोन टूल्स थे वो भी काफ़ी जगहों से मिले हैं, लेकिन ये ना जो पेलियोलिथिक साइट थी ना उससे काफ़ी डिफरेंट है, इसलिए इन टूल्स को क्या कहते हैं, नियोलिथिक। ठीक है, पेलियोलिथिक साइट जो थी ना उसमें टूल्स जो थे वो थोड़े डिफरेंट थे और ये थोड़े मॉडर्न टूल्स थे, मतलब ये पॉलिश्ड होते थे। <clears throat> सॉरी, तो जब अगर आपका टूल पॉलिश्ड है ना तो फिर वो ज़्यादा अच्छे से काम करेगा, बशर्ते अगर वो रफ़ है तो। ठीक है, मोर्टाल्स एंड पेस्टल ग्राइंडिंग के लिए यूज़ होते थे और वो आज भी यूज़ होते हैं। तो ये देखिए कि बारह हज़ार साल पहले भी टेक्नोलॉजी कितनी आगे थी। ठीक है, at the same time tools of the Palaeolithic type continue to be made and used and remember some tool वो ऑल्सो मेड ऑफ बोन। इस टाइम पे भी, ठीक है, इस टाइम पे भी जो है आपके जो टूल्स होते थे वो बोन के थे। ओके, और हमने तीन टाइम लाइन जो पढ़ी थी वो कौन सी थी, पेलियोलिथिक, मीजोलिथिक एंड नियोलिथिक। और जो अब के टाइम में, इस टाइम में जिसकी हम बात कर रहे हैं, जब ये लोग सेटल लाइफ जीने लगे थे, उस टाइम पे जो टूल्स बनते थे उन्हें हम क्या कहते थे, नियोलिथिक। ठीक है, okay. Now many kinds of earthen pots have also been found. These were some decorated ones and were used for storing things. ठीक है, तो ये जो जैसे ये हमारा पॉट है जो हम राइट हैंड साइड पे देख रहे हैं, ठीक है, ये पेंटेड प्रिंटेड पॉट्स भी होते थे, इन पे कुछ ड्राइंग्स वगैरह भी होती थी, ज्योमेट्री वगैरह भी होती थी। इसमें जो है आप अपना सामान रख लो, ग्रेन्स वगैरह स्टोर करने के ये काम आती थी। ठीक है, Beside they began weaving cloth using different kind of material, for example cotton. जैसे आपका कॉटन हो गया, इससे उन लोगों ने कपड़े जो है वो वीव करने शुरू कर दिए। अब ये कह रहा है कि ये सारे चेंजेस के एकदम आए थे? नहीं, ये सारे चेंजेस धीरे धीरे आए थे। ठीक है, धीरे धीरे, और इंडिया के इंडियन सब कॉन्टिनेंट में अलग अलग टाइम पे अलग अलग जगह पे अलग अलग टाइम पे आए थे। जैसे फॉर एग्जांपल आज आप देखें, अगर आप देखेंगे जो मेन स्ट्रीम इंडियन सोसाइटी है वो जैसे बाज़ार से कपड़े खरीदते हैं हम लोग खुद नहीं, मतलब हम ऐसा नहीं है कि कॉटन लेके उसे वीव कर रहे हैं, और अपना खाना भी हम जो होता है वो दाल वगैरह ऐसा नहीं हम उगा रहे हैं, हम दुकानों से ले आते हैं। ठीक है, लेकिन अगर आप कुछ ट्राइब्स देखेंगे जो कि अंडमान एंड निकोबार में है, लक्षद्वीप में है, तो आपको रियलाइज़ होगा कि ये लोग अभी भी अपना खाना खुद जो है वो मतलब एनिमल्स का शिकार करते हैं और खुद ग्रेन्स उगाते हैं। ठीक है, तो अभी भी ये सब चलता है कि डेवलपमेंट या फिर ये चेंजेस एक साथ नहीं आते हैं, अलग-अलग हो सकता है ये लोग भी आज से हज़ार साल बाद डेवलप हों। ठीक है, सो ये चेंजेस जो हैं हर जगह पे एक साथ नहीं आता है, अलग-अलग जगह पे अलग-अलग टाइम पे आता है। What about custom and practice? Archaeologist को डायरेक्टली तो नहीं पता कि इनका कस्टम और प्रैक्टिस कैसा था, बट स्कॉलर्स ने जो आज का टाइम का जो पढ़ते हैं उन्होंने प्रेजेंट डे लाइफ ऑफ ये जो एग्रीकल्चर खेती बाड़ी करते हैं इनका पढ़ा है, और उनका ये मानना है कि ये जो कस्टम आज फॉलो करते हैं हो सकता है कि ये तब भी फॉलो होते हों। ठीक है, हो सकता है ये कस्टम और प्रैक्टिसेस तब भी फॉलो की जाती हों। Now tribes, tribes का मतलब क्या होता है? देखो, जो दो तीन जनरेशन होती है ना, जैसे सपोज़ करो आपके दादा दादी, आपके मम्मी पापा और आप और आपके भाई बहन, ठीक है, आप एक ही साथ एक ही घर में एक ही गांव में रह रहे हो, ठीक है, और आपके गांव में जो भी फैमिलीज़ हैं ना वो एक दूसरे से रिलेटेड हैं। आपने देखा होगा, जैसे आप कभी गांव जाते हो अपने, क्योंकि हम सबकी रूट्स गांव में तो होती हैं, आप आसपास में सबको किसी को चाचा जी, ताऊ जी, ठीक है, आप ऐसे करके एड्रेस करते हो, ठीक है। तो ये क्या होता है कि ये सब मिलके ना एक ट्राइब बनाते हैं। Similar homogeneous group of people having intermingling relations are known as tribe, ठीक है। और ट्राइब क्या होता है, they mostly follow same occupation. So same occupation जैसे मतलब एग्रीकल्चर और अलाइड सर्विसेज जो होती हैं, जैसे आपका हंटिंग हो गया, गैदरिंग हो गया, फार्मिंग, फिशिंग, ठीक है, या फिर बहुत सारे गाय भैंस हैं और दूध का बिजनेस चल रहा है, वो सब, ठीक है। और क्या होता है ट्राइब्स में मोस्टली क्या होता है कि वुमेन जो है घर का काम करती हैं और एग्रीकल्चर फील्ड्स का काम देखती हैं, और बच्चे जो होते हैं वो जानवरों को भगाते हैं जो आपके ग्रेन्स वगैरह खाने आ जाते हैं, ठीक है। और मेन क्या करते हैं, they herd, they take herd of animals, ठीक है, वो उन जानवरों की को प्रोटेक्ट करते हैं और उन्हें घास वगैरह चराने लेके जाते हैं, ठीक है। Both women and men make pots, basket, tools and huts. They also take part in singing, dancing, decorating their huts. देखिए, और एक चीज़ जो बहुत पेक्यूलर होती है कि ये लोग अपना घर वगैरह सब खुद बनाते हैं, वुमेन और मैन मिल बांट के बनाते हैं। और जो ट्राइब्स होती है ना, इनका कल्चर बहुत रिच होता है, ठीक है, बहुत रिच कल्चर होता है इनका। और इनमें डांसिंग वगैरह और पोट्री वगैरह बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है। और ये लोग बहुत वास्टली ये सब करते हैं, इसे बहुत अच्छा मानते हैं। जो कुछ ओल्ड पीपल होते हैं आपकी ट्राइब्स के, गांव के, उन्हें बहुत इज़्ज़त मिलती है। क्यों? क्योंकि वो जो होते हैं उन्हें लीडर्स माना जाता है, और जो, जो बूढ़ी औरतें होती हैं उन्हें उनके विजडम और एक्सपीरियंस के लिए बहुत रिस्पेक्ट मिलता है, ठीक है। What make tribe different from many other society you will be studying about is that land, forest, grassland and water are regarded as wealth of the entire tribe, ठीक है। ऐसा नहीं होता कि ये मेरा है, ये मेरा है, ये सबका है, ठीक है। अगर लैंड है वहाँ पे ट्राइबल एरिया में तो वो सबका है, वो तुम्हारा है, मेरा नहीं है, वो लोग ख़रीदते नहीं हैं। और ज़्यादा डिस्टिंक्शन भी नहीं होता, कोई अमीर या गरीब नहीं होता, सब इक्वली रिस्पॉन्सिबल होते हैं अपनी ट्राइब के लिए, ठीक है। तो एक तरीके से it is also a good association, हम ये कह सकते हैं। A closer look living and dying in Mehrgarh. तो मेहरगढ़ जो है हमने पढ़ा था, ये कहाँ पर है? ये एक बहुत फर्टाइल प्लेन है और ये बोलान पास के, बोलान पास जो है वहाँ पर है, ठीक है, which is one of the most important routes into Iran. Iran अगर आप वर्ल्ड मैप पे देखेंगे तो आप इंडिया से नॉर्थ वेस्ट में निकलें पाकिस्तान, पाकिस्तान से अफ़गानिस्तान या पाकिस्तान से सीधे भी ईरान भी है, ठीक है, तो ईरान, ठीक है। तो आप एक बार वर्ल्ड मैप देखेंगे तो आपको नॉर्थ वेस्ट में पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, ईरान ऐसे आपको मिल जाएगा, ठीक है, ये कंट्रीज़ आपको मिल जाएंगी।
Okay, now Mehrgarh was probably one of the places where women and men learned how to grow barley and wheat and rear sheep and goats for the first time in the area. तो अगर आपसे पूछा जाए कि बार्ले और वीट सबसे पहले किस एरिया में आ, मतलब उगाने शुरू हुए थे, तो इट विल बी मेहरगढ़, ठीक है। और मेहरगढ़ कहाँ है? It is near Bolan Pass, ठीक है। Now archaeologists who excavated the site found evidence of many kind of animals bone from the earliest level. They include bone of wild animals such as deer and pig. In later levels, they found more bones of cattle and goat, and in still later levels, cattle bones are most common, suggesting that this was the animal that was generally kept by people. तो कैटल बोन सबसे ज़्यादा अमाउंट में मिली हैं और ये ये सजेस्ट करता है कि सबसे ज़्यादा वो लोग कैटल रखते थे। हालांकि डियर और पिग की जो बोन्स हैं वो भी बहुत मिली हैं, and more bones of sheep and goat have been found, ठीक है। नाउ यहाँ पे विलेज के बारे में कुछ दिया हुआ है, ये पढ़ते हैं। One of the distinctive features of a village is that most people most people who live there are engage in food production. अगर आप आज भी देखेंगे ना तो जो मोस्टली पीपल विलेज में रहते हैं ना वो फूड प्रोडक्शन में इन्वॉल्व है, ठीक है, एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व है, आज के टाइम में भी ये है। अर्लियर एंड लेटर लेवल्स, देखिए यहाँ पे आप देखिए नीचे एक माउंट दिया हुआ है, एक छोटा सा पहाड़ जैसा। अब ये बता रहे हैं कि अर्लियर एंड लेटर लेवल, जब आर्कियोलॉजिस्ट डिग करते हैं इन माउंट्स को तो कैसे पता चलता है कि पहले का मतलब इनमें पहले कौन सी चीज़ हुई थी और बाद में कौन सी चीज़ हुई थी। देखिए क्या होता है कि कोई भी फ्लैट सरफेस है, ठीक है, वहाँ पे आपने घर बनाया, आपने रहना शुरू करा, ठीक है, उसके बाद वो एरिया थोड़ा अपलिफ्ट हो जाता है क्योंकि आप क्या करते हो, आप रोड बिछाते हो, आप घर बनाते हो। उसके बाद जो है क्या हुआ, कोई ट्रेजेडी हो गई, उसके बाद घर वगैरह सब टूट गए, उसके बाद दोबारा से स्टार्ट हुए कुछ कुछ हज़ार साल बाद, फिर तो वो थोड़ा ऊंचा ऊंचा होता चल जाता है and that is how it become the area becomes a mound, एक बड़ा सा वो पहाड़ बन जाता है, ठीक है। अब जब एक्सकवेशन होता है तो आपको भी पता होगा नीचे से स्टार्ट हुआ है ना, तो जो ऊपर का एरिया होगा वो हम जहाँ बै-, हम जिस एरिया में बैठे हैं उससे ज़्यादा पास होगा, ठीक है। तो जो सबसे ऊपर का एरिया है वो नया है, जो नीचे का है वो उससे पुराना, जो नीचे और नीचे का है वो उससे पुराना, और जो सबसे नीचे का है वो सबसे पुराना। Other find of Mehrgarh include remains of square और रेक्टेंगल हाउसेज। अब स्क्वायर और रेक्टेंगल हाउसेज क्या होते हैं? स्क्वायर हाउसेज वो जिन घरों की चारों भुजाएं बराबर, और रेक्टेंगल हाउसेज वो जिन जिन घरों की दो दो भुजाएं, दो भुजाएं बराबर और दूसरी दो भुजाएं बराबर, ठीक है। Each house had four और मोर कंपार्टमेंट्स। अब आप राइट हैंड साइड पे घर देख ही रहे हैं। अभी फोर कंपार्टमेंट्स है ना, ये मोस्टली ये माना जाता है कि इसलिए होते होंगे क्योंकि लोग अपना जो ग्रेन्स वगैरह हैं वो इसमें स्टोर करके रखते होंगे। When people die their relatives and friends generally pay respect to them. जब लोग मर जाते हैं तो उनके रिलेटिव्स उन्हें रिस्पेक्ट देते हैं। क्यों? क्योंकि उनका ये मानना है, मानना होता था कि मरने के बाद भी एक फॉर्म ऑफ लाइफ होती है, कुछ कुछ होता है, ठीक है, तो हमें इन्हें रिस्पेक्ट देनी चाहिए। और burial is one such arrangement. अब और पता है वहाँ पे एक बहुत, अ, मेहरगढ़ में एक बहुत ही, अ, अजीब सा किस्सा है कि कुछ जो बरीड बॉडीज़ है ना, उनमें ऐसा हुआ है कि लोगों के साथ कुछ, उम, बे मतलब शीप या गोट जो है, गोट मिली हैं, ठीक है, गोट्स बेसिकली मिली हैं। इसका मतलब ये है कि लोगों का ये मानना था कि मरने के बाद इन्हें कुछ खाने की ज़रूरत पड़ेगी तो हम इस गोट को भी साथ भेज देते हैं, ठीक है, ऐसा कुछ था। अ क्लोजर लुक दाऊजाली हदिंग। अब देखिए ये जो आप अपने, अ, जो चैप्टर टू में जो मैप था ना, उसमें आप नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स में देखिएगा, ठीक है, वहाँ पर है। इस साइट का नाम है दाउजाली हदिंग और ये ब्रह्मपुत्र वैली के पास है, जहाँ से हमारी ब्रह्मपुत्र रिवर बहती है, ठीक है। Close to the route leading to China and Myanmar. वो रूट जो है वो चाइना और म्यांमार को भी जाता है। वहाँ पे मोर्टार्स और पेस्टल्स मिले हैं। इसका मतलब ये है कि वहाँ पे भी लोग ग्रेन्स उगाते थे। और जो अदर चीज़ मिली है, जो सबसे ज़रूरी चीज़ मिली है वो है जेडाइट, ठीक है। और जेडाइट स्टोन जो है वो इंडिया में नहीं मिलता। इसका मानना, इनका मानना ये है कि वो चाइना से आता था, ठीक है, वो चाइना का, चाइना से वो स्टोन मिला है। Also common are find of tools made of fossil wood. अब जो टूल्स फॉसिल वुड से बने होते हैं ना, वो भी मिले हैं। फॉसिल वुड क्या होती है? फॉसिल वुड बेसिकली बहुत बहुत पुरानी लकड़ी होती है जो पत्थर जितनी हार्ड हो गई है, ठीक है। एंड पोट्री, पोट्री मतलब वही आपके ये जो आपके पॉट्स वगैरह हो गए, इन सबको हम पोट्री कहते हैं। Elsewhere find Turkey in your atlas. Turkey जो है आप देखेंगे यूरोप और एशिया में आती है, ये कॉन्टिनेंट के बीच में डिवाइड होती है ये कंट्री टर्की। मेडिटेरियन सी को सराउंड करती है, मेडिटेरियन सी इसके बॉर्डर्स को सराउंड करती है। और इसमें एक नियोलिथिक साइट है कतल हुयुक, ठीक है, कतल हुयुक। ये इसलिए फेमस है कि यहाँ पे जो चीज़ें मिली हैं ना वो बहुत अलग-अलग कंट्री से आती थी। जैसे फ्लिंट जो है वो सीरिया से आती थी, काउरीज जो है वो रेड सी से आती थी। अब काउरीज क्या है? काउरीज अगर आपने कभी देखे होंगे वो वाइट कलर के छोटे-छोटे शेल होते हैं, ठीक है। और शेल्स जो होते हैं फ्रॉम, uh, मेडिटेरियन सी, वो थोड़े बड़े शेल एनिमल शेल होते हैं, वो वाटर एनिमल्स के शेल होते हैं वो, ठीक है। ये जो है they these things were used in settlement. Remember there were no carts, most things would to be carried on the back pack of animals such as cattle और बाय पीपल। अब ये, ये कह रहे हैं कि ये याद रखिए ये सब पढ़ते हुए कि उस टाइम पे जो है हमारे कार्ट्स वगैरह, बैलगाड़ी वगैरह नहीं होते थे। मोस्टली लोग या तो अपने कंधे पे या उनके जो डोमेस्टिकेट उन्होंने जानवर कर रखे होते उनके कंधे पे लेके जाते थे, ठीक है। तो आज का हमारा चैप्टर ख़त्म होता है। Hope you like the video. We'll meet in the next one. Bye.